मेरे प्यारे देश वाचियों नमस्कार नमस्कार करोना वैस्विक महमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग तू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार ये सारे के लिजाने क्या क्या होते है ऐसे मैं मेरी आप सभी देश वाचियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए साथियों ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्युदर को देखे तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिती में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक बन हुआ है व्यतिगत और सामाजिक वहवार में ला परवाई जरा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्ग थे लेकिन आज जब हमें जादा सतर्गता की जरुद है तो ला परवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की सौंस्ताओं को देश के नागीकों को फिर से उसी तरह की सतर्गता दिखाने की जरुरत है विशेश कर कंटेंडमेंट जोंस उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सारवजनिक स्थल पर मास्थ पहने बिना गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये एक सो तीस करोड देश स्वास्चों के जीवन की रक्षा करने का अभियान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लोकडाउन के दोरान देश की सर्वोच प्राथिक्ता रही ऐसी स्थिती ना आए कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो राज्य सरकारें हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोय देश हो या व्यक्ति समय पर फैसले लेने से संबेदन सिल्टा से फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉकडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे इकतिस हजार करोड रुपिया जमा करवाए गये हैं इस दोरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में अठारा हजार करोड रुपिय जमा हुए है इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्श कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आश्चर्य में डुबो दिया है वो ये कि कोरोना से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतरिक प्रती परिवार हर महने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभग दो गुने से ज़्यादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियो आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर गोश्णा करने जा रहा हूँ साथियो हमारे हाँ वर्शारूतू के दौरान और उसके बाद मुख्य तोर पर क्रिसिक शेत्र में एग्रिकल्टर सेक्टर में ही ज़्यादा काम हो पाए अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे तोहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर्णे मा है फिर सावन शुरू हो रहा है फिर पंदरा अगस आएगी रक्षा बंदन आएगा, कृष्णा जन्मास में आएगी, गनेश चतुर्थी आएगी, ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं, नवरात्री हैं, दुर्गा पूजा है दशारा है, दिपावली है छठी मरिया की पूजा है तोहारों का ही समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते विए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छठी पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोर लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस्त, सितंबर अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोर से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महया कराया जाएगा और साथ ही प्रतेट परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोर रुपिये से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब बेड़ लाग करोर रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्जों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्जों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की बवस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाब उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्रक्ताओं के लिए अपना गाउँ छोड़ करके कहीं और जाते हैं किसी और राज्जे में जाते हैं साथियों, आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही हैं हमारे देश के महंति किसान हमारे अन्न देता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वज़े से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाई तो निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स पेयर का रुदे से बहुत बहुत अभिनदन करता हूँ उन्हें नमन करता हूँ साथियो आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे हम गरीब पीडी किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहतियाद बढ़ते हुए एकोनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे इसी संक्रप के साथ हम एक सो तीस करोड देशवासियों को मिलजुल करके संक्रप के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सबसे प्रांशना करता हूँ आपके लिए भी प्रांशना करता हूँ आप से आंग्रह भी करता हूँ आप सभी स्वस्त रहिए दो गज की दूरी का पालन करते रहिए गमचा, फेसकवर, मास ये हमेशा उप्योग कीजिए कोई लाप परवाही मत बरती है इसी आग्रह, इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है देता हूँ धन्यवाद अभी आप मानिनी प्रदान मंतरी श्री नरेंदर मोदी का राष्ट के राम संदेशन रहे थी ये प्रसारम आकेशोनी के दिल्ली के अंदर से किया गया